नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
Nagpur के संकल्प गुप्ता को शतरंज के ग्रैंड मास्टर का तमगा मिला है। रौनक साधवानी के बाद ग्रैंड मास्टर का तमगा पाने वाले संकल्प दूसरे शतरंज खिलाड़ी है। इस महीने के अंत में विश्व शतरंज स्पर्धा होने वाली है। गत 24 दिनों में तीन स्पर्धाओं में संकल्प ने भाग लिया। तीनों स्पर्धाओं में जलवा दिखाकर जीएम पद के लिए तीनों नॉर्म पूरे किए। अंतिम स्पर्धा में जीत दर्ज करना बड़ी चुनौती थी। उसे जीतकर ग्रैंड मास्टर बनने की खुशी संकल्प के चेहरे पर साफ झलक रही थी। और तो और पिता के जन्मदिन पर 7 नवंबर को ये सफलता मिलने के चलते ये खुशी मानो दोगुनी हो गई। ऑफिसर क्लब में संकल्प ने पत्रकारों से वार्तालाप किया। संकल्प ने कहा कि आने वाले समय में जल्द ही वे सुपर जीएम बनना चाहते हैं। वे कहते हैं कि बॉबी फिशर और मैग्नस कार्लसन की शैली उन्हें बेहद पसंद है। संकल्प ने बताया कि वे विश्व रैपिड ब्लिट्ज शतरंज स्पर्धा में भी सहभागी होंगे। शतरंज का संबंध ताकत से नहीं है, इसमें बौद्धिक क्षमता का आधी महत्व होता है। इन सराहनीय उपलब्धियों के चलते संकल्प का महापौर दयाशंकर तिवारी, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी समेत कई मान्यवरों ने सत्कार किया है। शहर के प्रसिद्ध डेंटल सर्जन डॉक्टर लवकेश अग्रवाल को Nagpur शहर जिला कांग्रेस डॉक्टर्स सेल के उपाध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है। Nagpur शहर जिला के कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और विधायक विकास ठाकरे ने उन्हें नियुक्त पत्र दिया। डॉक्टर अग्रवाल ने अपनी नियुक्ति हेतु विधायक विकास ठाकरे, डॉक्टर सुधीर अघाव, अध्यक्ष Nagpur शहर जिला कांग्रेस डॉक्टर सेल और कांग्रेस कमेटी Nagpur शहर और जिला कांग्रेस कमेटी की प्रवक्ता और डॉक्टर सेल की सचिव डॉक्टर ऋचा सुगंध और डॉक्टर अभिजीत धवले, उपाध्यक्ष Nagpur सिटी जिला कांग्रेस कमेटी डॉक्टर सेल का भी धन्यवाद और आभार प्रकट किया। केंद्रीय एवं राज्य स्वास्थ्य विभागों के निर्देशानुसार Nagpur महानगर पालिका 30 नवंबर तक शहर में कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने और कोरोना की तीसरी लहर के संभावित प्रकोप को रोकने के लिए टीकाकरण अभियान चला रही है। इस अभियान के तहत मनपा के स्वास्थ्य विभाग की टीम घर-घर जाकर पात्र नागरिकों का टीकाकरण करेगी। इस अभियान में शहर के सभी नागरिकों से सहभाग करने की अपील अपर आयुक्त राम जोशी ने की है। वैक्सीन की दूसरी खुराक उन नागरिकों को दी जाएगी जिन्होंने इस अभियान के तहत पहली खुराक ली है। इसमें राजस्व विभाग, पुलिस विभाग सहित अन्य विभाग, स्वयंसेवक, सामाजिक संस्थाओं का सहयोग लिया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग की टीम शहर के हर नागरिक के घर टीकाकरण के लिए जाएगी। अभियान की पूरी योजना बनाई जा चुकी है और इसका क्रियान्वयन जारी है। अभियान के तहत स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी मुख्य रूप से आशा कार्यकर्ता हर नागरिक के घर जाएंगे। इसके अलावा जिन क्षेत्रों में टीकाकरण का प्रतिशत कम है, वहां पर कैंप भी लगाए जाएंगे। अपर आयुक्त राम जोशी ने बताया कि शहर की मलिन बस्तियों और अस्वच्छ क्षेत्रों में घर-घर जाकर कोरोना संदिग्धों या अन्य बीमार व्यक्तियों की स्थिति का पता लगाया जाएगा।
जिला स्तरीय खेलो इंडिया योजना के तहत केंद्र सरकार खेल मैदानों के विकास के लिए धनराशि उपलब्ध कराए ताकि Nagpur शहर के खिलाड़ियों को बेहतरीन खेल मैदान और खेल उपकरण प्राप्त हो सके। इसके साथ ही शहर में भारतीय क्रीड़ा प्राधिकरण के तहत खेलो इंडिया सेंटर Nagpur में शुरू किया जाए। इस आशय की मांग का ज्ञापन महापौर दयाशंकर तिवारी ने केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर को दिल्ली में दिया है। इसकी प्रतियां केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस को भी भेजी गई है। केंद्रीय खेल मंत्री ठाकुर ने इस मांग का सकारात्मक प्रतिसाद दिया है। ज्ञापन में कहा गया है कि Nagpur खेल क्षेत्र में एक विकासशील शहर है। Nagpur ने देश को कई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी दिए हैं। साथ ही इस शहर में कई राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन भी किया गया है। Nagpur महानगर पालिका हर साल केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की संकल्पना से खेलो Nagpur खेलो शीर्षक से खासदार क्रीड़ा महोत्सव का आयोजन करती है। इसमें शहर के विभिन्न खेलों के खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं। Nagpur शहर में kabaddi, basketball, kho kho, boxing, athletic, table tennis आदि खेलों में प्रतिभाशाली एथलीट हैं, जिन्हें सरकार के समर्थन की जरूरत है। Nagpur महानगर पालिका के प्रवर्तन विभाग द्वारा मोमिनपुरा बाजार में दूसरे दिन भी अतिक्रमण विरोधी कार्रवाई कर दुकानों के शेड तोड़े गए। फुटपाथ पर लगाई गई दुकानों को हटाया गया। दिन भर चली कार्रवाई में चार ट्रक से अधिक सामान जब्त किया गया है। मोमिनपुरा में भगवा घर चौक से बाबू होटल, कब्रिस्तान रोड, गोलीबार चौक, गांजा खेत तक दुकानदारों के अतिक्रमण हटाए गए। फुटपाथ पर अवैध रूप से बनाए गए टीन के उनसठ शेडों को इस दौरान हटाया गया। पिछले कुछ समय से मोमिनपुरा परिसर में सड़क पर आवाजाही करने वाले वाहन चालकों को अतिक्रमण के चलते मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। इसकी लगातार शिकायतें मिलने के बाद बुधवार और गुरुवार लगातार दो दिनों में मनपा के प्रवर्तन विभाग ने पुलिस प्रशासन के साथ मिलकर दुकानों के आगे बनाए गए अनाधिकृत शेडों को हटाया गया। इस दौरान उनसठ दुकानों के आगे बने अतिक्रमण को हटाकर करीब चार ट्रक माल जब्त किया गया। इस कार्यवाही को पुलिस डीसीपी गजानन राजमाने के मार्गदर्शन में पुलिस निरीक्षक बब्बन येडगे सहित छह पुलिस अधिकारी, 40 पुलिस कर्मचारियों, आरसीपी का एक पथक व महानगर पालिका के प्रवर्तन विभाग के उपायुक्त अशोक पाटिल, निरीक्षक संजय कामले, विशाल ढोने ने मिलकर अंजाम दिया। प्रगति राजस्थानी महिला मंडल सुपर सिक्सटी क्लब द्वारा सूर्यनगर प्रति भवन में दीपावली स्नेह मिलन एवं अन्नकूट कार्यक्रम भजन प्रसाद के साथ संपन्न हुआ। कार्यक्रम को सफल बनाने में विजया सारडा, सुनीता मणियार, मधु अग्रवाल, अंजू पचीसिया, दीपा हुरकट, मंजू बियाणी, मधु सारडा, सरला सोमानी, मंगला सारडा, सपना मणियार, शिल्पा सारडा के साथ सभी सदस्यों ने भाग लिया।
किंग्सवे हॉस्पिटल तथा Indian Medical Association World Diabetes Day कल मनाएंगे। इस साल वर्ल्ड डायबिटीज डे की थीम इंसुलिन की खोज की एक सौवें वर्षगांठ के साथ जुड़ी हुई है। इंसुलिन डायबिटीज के साथ रह रहे लोगों के लिए एक जीवन रक्षक दवा है। इस अवसर पर मेडिकल प्रोफेशनल्स और हेल्थ केयर कार्यकर्ताओं जैसे नर्सिंग स्टाफ और आम जनता के लिए दिन भर अनेक प्रेरणादायक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस दिन की शुरुआत एक साइकिल रैली से होगी, जिसमें डायबिटीज में व्यायाम के महत्व को दर्शाया जाएगा और इसे बढ़ावा दिया जाएगा। महापौर दयाशंकर तिवारी इस साइकिल रैली को हरी झंडी दिखाएंगे। इसमें अलग अलग श्रेणियों में अनेक आकर्षक पुरस्कार रहेंगे और अलग से भी इंतजाम किए जाएंगे ताकि हर प्रतिभागी इस कार्यक्रम का आनंद ले सके। इस रैली का आयोजन सुबह छह बजे से आठ बजे तक किया जाएगा। इसके बाद फिजिशियंस के लिए एक सत्र आयोजित किया जाएगा, जहां इंसुलिन को लेकर अपडेट दिया जाएगा। इस आयोजन में पिछली एक सदी के दौरान हुए इंसुलिन के विकास को समझाने के लिए शहर के नामी डॉक्टर एक साथ आएंगे। इसके अलावा के क्रिटिकल एवं नॉन क्रिटिकल केयर में इंसुलिन के उपयोग आदि विषयों के बारे में भी चर्चा होगी। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स का दीपावली स्नेह मिलन व सत्कार समारोह आज शाम सात बजे आयोजित किया गया है। इस शुभ अवसर पर व्यापार जगत में अतुलनीय योगदान एवं उत्कृष्ट समाज सेवाएं प्रदान करने हेतु चेंबर द्वारा विदर्भ के सम्मानीय व्यापारी एवं गो गैस के संचालक नितिन खारा को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार, शारदा इस्पात प्राइवेट लिमिटेड के संचालक नंदकिशोर सारडा को विदर्भ रत्न पुरस्कार, फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड के संचालक घनश्याम दास कुकरेजा, सुगम चंद मेडिकल के संचालक Shri Chand ji Daswani, George construction company के संचालक के जे जॉर्ज को जीवन गौरव पुरस्कार एवं दास ज्वेलर्स के संचालक सचिन वस्तानी को युवा उद्यमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इस अवसर पर चेंबर के आधार स्तंभ सभी पूर्व अध्यक्षों के साथ सभी गणमान्य महानुभावों एवं चेंबर से संलग्न व्यापार संगठनों के पदाधिकारियों का भी सम्मान किया जाएगा। सचिव रामावतार तोतला ने बड़ी संख्या में व्यापारियों और एनवीसीसी के सदस्यों को उपस्थित रहने का आह्वान किया है। मशहूर पार्श्व गायक शब्बीर कुमार का आज हारमोनी इवेंट्स की ओर से भारतीय समाज कल्याण संघ के सेवा कला सेवा कलाकार मिशन के तहत सुरेश भट्ट हॉल रेशमबाग में शाम छह बजे लिव इन कंसर्ट का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम की परिकल्पना हारमोनी इवेंट्स के निदेशक राजेश समर्थ ने की है और इसके साथ पुणे की मनीषा निश्चल और Nagpur की उभरती गायिका स्वाति खड़से है। श्वेता शेलगांवकर कार्यक्रम को प्रस्तुत करेगी, जबकि विजया वेंदेशकर और सोनाली हिवारकर का भी विशेष सहयोग रहेगा। ये कार्यक्रम श्रोताओं के लिए निःशुल्क रहेगा और कार्यक्रम के आयोजकों को कॉल करके पास लेने की अपील की गई है।
Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को एक प्रतिष्ठान पर कार्रवाई करते हुए पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूला। टीम ने उनचालीस मंगल कार्यालय, 25 मंदिर, 9 मस्जिद, चौसठ स्कूल कॉलेज और सात अन्य धार्मिक स्थलों का निरीक्षण किया। कुल मिलाकर 144 प्रतिष्ठानों का निरीक्षण किया गया। वहां उपस्थित लोगों को मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत लागू कोविड नियमों और टीकाकरण प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई। साथ में ये भी चेतावनी दी गई कि कोई नागरिक यदि संबंधित प्रतिष्ठान के अनुसार दोनों या कम से कम एक डोज लेकर नहीं आता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की है। जिला परिषद Nagpur में दिनेश रमेश चंद्र बंग एनसीपी के समूह नेता के रूप में चुने गए हैं। इस अवसर पर बधाई देते समय पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग, राकांपा युवा नेता तथा जिला परिषद सदस्य सलील देशमुख, राकांपा के प्रदेश सचिव बंडोपंत उमरकर, जिला परिषद महिला बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बोंढारे, जिला परिषद सदस्य प्रवीण जोध, जिला परिषद सदस्य वृंदा नागपुरे, जिला परिषद सदस्य रश्मि कोटगुले, जिला परिषद सदस्य भाग्यश्री फेंडर, जिला परिषद सदस्य दीक्षा मुल्ताईकर, पंचायत समिति नरखेड के सभापति नीलिमा रेवतकर, कृषि उपज मंडी समिति के संचालक प्रकाश नागपुरे, प्रदीप कोटगुले आदि उपस्थित थे। अखिल भारतीय कायस्थ महासभा फाउंडेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमिताभ निगम को उत्तर प्रदेश कांग्रेस में बड़ी जिम्मेदारी देते हुए उत्तर प्रदेश प्रोफेशनल्स कांग्रेस पश्चिम के प्रदेश समन्वयक के पद पर नियुक्त किया गया है। बुंदेलखंड के झांसी से आने वाले अमिताभ निगम पूर्व में विभिन्न मल्टीनेशनल कंपनियों का राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उनकी इस नियुक्ति को उत्तर प्रदेश में इसलिए भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि जिस तरह से बीते सात वर्षों में उद्योग एवं व्यवसायों में भारी गिरावट आई है एवं उद्यमियों में एक रोष है, उससे कहीं न कहीं आगामी चुनावों को देखते हुए उद्यमियों एवं व्यापारियों को कांग्रेस के साथ जोड़ने के लिए ये एक बड़ी शुरुआत है। अमिताभ निगम ने सहारा जीवन से बात करते हुए बताया कि भाजपा सरकार की कुनीतियों के कारण न सिर्फ उद्योग व्यापार चौपट हुआ है, वरन समस्त इकोनॉमिक सिस्टम को एक चोट पहुंची है। उन्होंने कहा कि उनका मुख्य उद्देश्य प्रदेश के समस्त औद्योगिक, व्यापारिक एवं सामाजिक संगठनों को वस्तुस्थिति से अवगत कराना एवं ज़्यादा से ज़्यादा प्रोफेशनल्स को कांग्रेस एवं प्रियंका गांधी से जोड़ना एवं 2022 में उत्तर प्रदेश में जनहित में कार्य करने वाली लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई जनता की अपनी कांग्रेस सरकार को स्थापित करना है। G H Raisoni college of science, commerce and technology द्वारा हाल ही में दिवाली तथा रमजान के त्योहारों को दीप रमजान स्वरूप में मनाया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य भारतीय संस्कृति में हर धर्म के त्योहारों को भाईचारे तथा शांति से मनाने की परंपरा को अधोरेखित करना था। इस कार्यक्रम में नृत्य, गायन तथा फैशन शो जैसे सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में बीबीए तथा बीसीए के विद्यार्थियों ने उत्साह के साथ हिस्सा लिया। इस अवसर पर एक अति विशाल भारत देश के नक्शे के आकार में रंगोली बनाई गई, जिस पर करीबन 5000 दीप जलाए गए, जो कि हमारी एकता तथा अखंडता के प्रतीक के तौर पर सजाए गए थे। इसके अलावा एक छोटे से मेले का आयोजन किया गया था, जिसमें छोटे स्तर के व्यवसायी एवं दुकानदारों को स्टॉल के माध्यम से अपने व्यवसाय को लोगों तक पहुंचाने का मंच प्रदान किया गया। इस अवसर पर विशेष रूप से विकलांग बच्चों का फैशन शो का आयोजन कर उनका उत्साह व मनोबल बढ़ाया गया। कार्यक्रम का उद्घाटन भाग्यश्री सावजी, संचालक वित्त विभाग डॉक्टर सचिन उंटवाले, संचालक जीएचआरसीई Nagpur तथा डॉक्टर आरती देशपांडे, संचालक रायसोनी बिजनेस स्कूल के कर कमलों द्वारा किया गया। नगर की शीर्ष सिंधी पंचायत नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत द्वारा जरीपटका नाग रोड स्थित मातोश्री सभागृह में कल शाम सात बजे दीपावली मिलन कार्यक्रम मनाया जाएगा। नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत के अध्यक्ष सुरेश जग्यासी ने बताया कि इस कार्यक्रम में Nagpur, खामला एवं कामठी की अड़तीस सिंधी पंचायतों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। इस कार्यक्रम में मशहूर गीत, गजल, भजन गायक अनिल भगत का रंगारंग कार्यक्रम होगा। महासचिव मोहन चोईथानी के अनुसार इस कार्यक्रम में नगर के चार ऐसे समाज सेवियों को प्रतिष्ठित सिंधु रत्न अवार्ड प्रदान किया जाएगा, जिन्होंने आजीवन सिंधी समाज की निस्वार्थ सेवा की है। इनमें प्रमुखता से डॉक्टर हरिलाल दीपानी कामठी, अशोक रामानी सीए नानक राम बलवानी व डॉक्टर राजकुमार रुगवानी का समावेश है। कार्यक्रम के सफलतार्थ प्रकाश तोतवानी, मेघराज जेसवानी, हर भगवान नागपाल, शंकर भोजवानी, सुरेश चावला, बंटी दुधानी, पहिलाज सच्चानी, किशोर ढिंगरा, माधवदास आयलानी, केशवदास वाधवानी, नंदलाल टहिलियानी, लखन नागपाल, सच्चिदानंद हिरानी, राजकुमार सावलानी, सेवकराम बालवानी, बंटी चेलानी व शंकर शंभुवानी प्रयास कर रहे हैं। सभी पार्टनरशिप फर्म भारतीय भागीदारी अधिनियम 1932 के प्रावधानों द्वारा शासित है। इस अधिनियम में बहुत सारे बदलाव हुए हैं जिन्हें समझने की आवश्यकता है। सदस्यों को जागरूक करने के लिए और विभाग के साथ बातचीत को सक्षम करने के साथ साथ लागू आयकर प्रावधानों को समझने के लिए Nagpur शाखा ने साझेदारी फर्मों से संबंधित प्रावधानों पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया। सेमिनार में मुख्य अतिथि के रूप में बोलते हुए डीडब्ल्यूआईआरसी के पूर्व उपाध्यक्ष सीए जुल्फेश शाह ने कहा, अधिकांश निर्धारितियों के लिए भागीदारी फर्म व्यवसायों को जोड़ने का सबसे आम रूप है। भागीदारी पोर्टल अब ऑनलाइन हो रहा है।
ये विभाग द्वारा उठाया गया एक स्वागत योग्य एवं सराहनीय कदम है। सीए जुल्फे शाह ने टिप्पणी की कि भागीदारी अधिनियम अब 90 वर्ष पुराना है और वर्तमान परिस्थितियों के अनुरूप इसे फिर से संरेखित करने की आवश्यकता बहुत अधिक बढ़ गई है। उन्होंने सीए साकेत बागड़िया की अध्यक्षता में टीम Nagpur को महामारी के समय में अनेक सामाजिक कार्यक्रम करने के लिए बधाई दी। आयकर अधिनियम में संशोधन के साथ भागीदारी कंपनियों के कराधान वाले हिस्से का अभ्यास करने वाले पेशेवरों द्वारा ठीक से समझने की आवश्यकता है, उन्होंने कहा। आगामी चुनाव और दिल्ली में लगातार तीसरी जीत के बाद अब आम आदमी पार्टी भारत के सभी राज्यों में पकड़ बनाने में जुटी हुई है। देश के सभी आने वाले विधान चुनाव में आम आदमी पार्टी पूरा दम लगाकर अपने उम्मीदवार पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतारेगी और दिल्ली की जीत जैसे जीत हर राज्य के चुनाव में प्राप्त करेगी। Nagpur में महानगर पालिका चुनाव का बिगुल बज चुका है। आने वाले फरवरी मार्च पर सभी पार्टी के वार्ड प्रभाग प्रत्याशी चुनाव लड़ेंगे। आपके विदर्भ संगठन मंत्री आकाश सपेलकर Nagpur महानगर पालिका चुनाव को लेकर बड़ी सजग भूमिका से काम कर रहे हैं। वे लगातार कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाकर उन्हें जीत की ओर आगे बढ़ा रहे हैं। Nagpur के हर विधानसभा क्षेत्र में पूर्ण रूप से कार्यकर्ताओं को जोड़ने के साथ साथ वे पार्टी का हर जगह पर सदस्यता अभियान चलाकर पार्टी की विचारधारा, Nagpur के विकास हेतु पार्टी की नीतियों के बारे में लोगों को जानकारी दे रहे हैं और लोगों का भी आम आदमी पार्टी के प्रति विश्वास बढ़ता ही जा रहा है। लोग भी एक सजग नेतृत्व वाली पार्टी और अरविंद केजरीवाल जैसे ईमानदार नेता की छवि के चलते आम आदमी पार्टी से बड़ी संख्या में जुड़ रहे हैं। कांग्रेस सेवा दल की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के दूसरे दिन वंदे मातरम से शुरू हुई। मंच पर राष्ट्रीय अध्यक्ष लाल देसाई के साथ राष्ट्रीय सलाहकार परिषद के सदस्य व प्रभारी मध्य प्रदेश कृष्ण कुमार पांडेय व राष्ट्रीय महासचिव लाल मिश्रा उपस्थित थे। विभिन्न विषयों पर सकारात्मक चर्चा हुई। दूसरे सत्र को राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष पवन बंसल संबोधित करेंगे। दीपावली के पावन पर्व पर प्रवीण गवरे मित्र मंडल द्वारा म्हालगी नगर स्थित शिवाजी पार्क गार्डन में दीपावली स्नेह मिलन का आयोजन किया गया था। सभी नागरिकों ने दीपावली के फराल का आस्वाद लेकर हर्षोल्लास के साथ एक दूसरे को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर ब्लॉक अध्यक्ष प्रवीण गवरे, लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर, दाते गुरुजी, विठ्ठलराव धोटे, भारती कामड़ी, कैप्टन प्रभाकर विंचूरकर प्रमुखता से उपस्थित थे। कार्यक्रम में रमेश साठवने, नामदेव शिंगणे, विनोद चुरट, भास्कर गावंडे, अरुण वानखेड़े, चंद्रकांत पोहाणे, वासुदेव खड़से, लक्ष्मीकांत जुमड़े, दिलीप गायकवाड़ आदि उपस्थित थे।
कलमेश्वर पंचायत समिति के सभापति पद फिर एक बार नियुक्त होने पर राज्य के खेल, पशु संवर्धन एवं दुग्ध व्यवसाय विकास मंत्री सुनील केदार ने सभापति श्रावण भिंगारे का अभिनंदन किया। हाल ही में हुए सभापति पद के चुनाव में श्रावण भिंगारे सभापति पद पर निर्विरोध निर्वाचित हुए। उनके खिलाफ किसी ने भी उम्मीदवारी दाखिल नहीं की थी। पिछले माह में हुए उपचुनाव में भी श्रावण भिंगारे ने धमाकेदार जीत दर्ज की थी। उनके विरोधियों ने उनके खिलाफ जमकर प्रचार किया, लेकिन लोगों ने फिर एक बार उनके ऊपर विश्वास जताया और यही विश्वास के साथ मंत्री सुनील केदार ने भी फिर एक बार पूरे कलमेश्वर तहसील का नेतृत्व श्रावण भिंगारे के हाथ में दिया। ओबीसी आरक्षण के चलते श्रावण भिंगारे का सदस्यता रद्द होने के कारण उनको सभापति पद भी रद्द हुआ था। इस अवसर पर सभी पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण प्रमुख रूप से उपस्थित थे। भारतीय शास्त्रीय संगीत पर आधारित सुपरहिट फिल्मी गीतों का कार्यक्रम क्लासिकल हिट स्थानीय मोहम्मद रफ़ी कल्चर हॉल Nagpur से फेसबुक लाइव के जरिए ऑनलाइन प्रसारित किया गया। इसमें कादर अकेडमी ऑफ म्यूजिक के चुनिंदा गायक कलाकारों ने भारतीय शास्त्रीय संगीत के रागों पर आधारित एक से बढ़कर एक सदाबहार गीतों की बेहतरीन प्रस्तुति दी। अकेडमी के गायक कलाकारों में स्वप्नमय चौधरी, सुमेधा बालपांडे, मिताली आनंद, अनन्या पाल, यश कोल्हटकर, आनंद कोहाड़, लतिका डाखोडे, रोशनी सांगोडकर, रजनी खंडारे, आरती गौतम, कैलाश बेलिया, ओवैस पटेल, नंदिता चौधरी ने यादगार फिल्मी क्लासिकल गीतों की प्रस्तुति दी। कार्यक्रम की संकल्पना पार्श्व गायक एम ए कादर तथा जीनत की थी। कुशल मंच संचालन लॉयन डॉक्टर मनोज सापेलकर ने किया। कार्यक्रम के अंत में एम ए कादर ने हॉल में उपस्थित श्रोताओं की फरमाइश पर रफ़ी साहब का गाया फिल्म कोहिनूर का गीत मधुबन में राधिका तथा लागा चुनरी में दाग गाकर भारतीय संगीत में माहौल बना दिया। Lion doctor Raje Mudhoji Bhosle, doctor Uday Bodhankar, Kishan Sharma, Anand Kohad, Prakash Bokhad अतिथियों के रूप में उपस्थित थे। कार्यक्रम के आयोजन में अजीज पटेल के साथ शोएब, शिलवेंद्र बिसेन, अनिल खैरकर, कलावती मास्टर, ताबिश आरिफ खान, भरत मेहता, अशोक डोके आदि ने सहयोग दिया।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।